हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। Welcome to Affairs Cloud learn to lead. मैं हूं आशु और आज हम डिस्कस करेंगे 2 July 2021 के बहुत इंपॉर्टेंट Current Affairs. आप दो बेस्ट इमेजेस यहाँ पे देख रहे हो, लेकिन हम बहुत इंपॉर्टेंट Current Affairs को डिस्कस करने वाले हैं। आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। एप्लीकेशन का डाउनलोडिंग लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। और साथ ही साथ डाउनलोड करने के बाद आप लॉगिन करें अपनी ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक Current Affairs के ऊपर क्लिक करके आप एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं। दोनों ही सब्सक्रिप्शन का प्राइस बहुत ही ज़्यादा कम है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है कि हम 90 से 95% तक वो Current Affairs कवर कर रहे हैं जो आपके एग्जाम में आपको मिलेंगे। यही खासियत है अफेयर्स क्लाउड की। लेकिन हम आपको Current Affairs किस तरह से प्रोवाइड करेंगे, आपको मिलेंगे Daily Current Affairs. डेली में तीन तरह के Current Affairs होंगे, एक में detail current affair question and answer format में, और एक होगा क्विज जो कि हर रोज आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। वीकली Current Affairs होंगे। वीकली में आपको तीन तरह के Current Affairs मिलेंगे, एक में detail current affair question and answer format में Current Affairs, और एक होगा क्विज जो कि आप हर हफ्ते हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। मंथली सेक्शन होगा, मंथली में चार तरह की चीजें होंगी, डिटेल Current Affairs होंगे, क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में PDF होगी, बेस्ट हंड्रेड Current Affairs मिलेंगे वो भी क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में मिलेंगे, और पॉकेट PDF में मिलेगी जिसमें आप दो लाइन में तीन लाइन में Current Affairs को क्या कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो अपने एग्जाम से पहले। लेकिन आपकी प्रिपरेशन को और बेहतर करने के लिए हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं बहुत ही important topic wise current affair, जिसमें हम 20 बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं जो कि हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। मतलब अगर एक ही टॉपिक से रिलेटेड जितनी भी न्यूज़ है वो आपको एक ही PDF में मिल जाएगी। और अगर आप बैंकिंग एस्पिरेंट है तो हम आपको तीन चीजें दे रहे हैं, जैसे कि आपको मिलेंगे डिटेल और question and answer format current affairs banking and economy के ही सिर्फ, और एक होगा क्विज जो कि हर महीने बैंकिंग एंड इकोनॉमी का आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट करोगे। अगर आप जितना भी पिछला 2021 का Current Affairs है लाइक जून तक का, वो एक ही PDF से आप कवर करना चाहते हो तो आप एग्जाम PDF से उससे रिवाइज कर सकते हो। आपको बजट और इकोनॉमिक सर्वे डिटेल में तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन आपको एक्सपेक्टेड क्वेश्चन एंड आंसर भी बताए जाएंगे जो एग्जामिनर आपसे यहाँ से पूछ सकता है। और दोस्तों स्टेट Current Affairs भी हम कवर करवाएंगे ताकि आपकी स्टेट एग्जाम भी जो है वो यहाँ पे कवर हो सके। लेकिन हम हर स्टेट और यूनियन टेरिटरी को क्या कर रहे हैं, कवर कर रहे हैं। लेकिन ये सारी चीज़ों के लिए आपको कोई अलग अलग सब्सक्रिप्शन लेने की ज़रूरत नहीं, ये सारी चीज़ें सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर है क्योंकि प्राइस बहुत कम है। आपने सिर्फ एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन करें और क्रैक Current Affairs के ऊपर क्लिक करके इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। और दोस्तों एक साल के लिए या दो साल की वैलिडिटी एक बार मेरे कहने से चेक जरूर करें, प्राइस आपको खुद पता लग जाएगा कितने कम प्राइस पे हम प्रोवाइड करें, और टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप A S H one zero code का यूज़ करोगे। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो इस नंबर पर और इस ईमेल आईडी पे हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं 2 July 2021 का Current Affairs. लेकिन सारे बच्चों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि यार वीडियो को लाइक करें, शेयर करें मैक्सिमम टू मैक्सिमम, और चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, क्योंकि यही एक मोटिवेशन है जो आप हमें प्रोवाइड कर सकते हैं। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है, इंडिया का रैंक ग्लोबल जो साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स है उसमें कितना है। तो सबसे पहले आपको तीन चीजें पता होनी चाहिए किसी भी इंडेक्स में। हर रोज कहता हूं कि जब कोई इंडेक्स आता है कि एक तो किसने उस इंडेक्स को पब्लिश किया है और इंडिया का रैंक जो है वो कौन सा है जो कि क्वेश्चन में पूछा हुआ है, और टॉप कंट्री कौन सी है। तो ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स के अंदर जो है वो टॉप कंट्री कौन सी है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। और किसने इसको पब्लिश किया है, याद रखना है, इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनिट। तो मतलब आंसर क्या होगा, आईटीयू होगा। और इस इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन का जो हेडक्वार्टर है वो कहां पे है, स्विट्जरलैंड के अंदर है। और इंडिया का स्थान कौन सा है दोस्तों, इंडिया का स्थान इसमें टेंथ। तो मतलब पिछला जो इंडेक्स आया था साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स वो 2018 में आया था और उसमें इंडिया का रैंक बहुत पीछे था। लाइक अगर पिछले बार का इंडेक्स देखोगे तो फोर्टी सेवेंथ रैंक था। तो अगर आप देखोगे 37 पोजीशंस इंडिया जो है वो ऊपर आ चुका है, जो कि आप इस डायग्राम से भी देख सकते हो। India jumps 37 places to rank tenth in the International Telecommunication Union Global Cyber Security Index 2020। लेकिन अगर सिर्फ एशिया पैसिफिक का आप देखोगे तो उसमें इंडिया का स्थान कौन सा है, फोर्थ है, क्योंकि एशिया पैसिफिक कैटेगरी के अंदर, ओनली एशिया पैसिफिक कैटेगरी के अंदर जो है वो आ, साउथ कोरिया और जो सिंगापुर है वो टॉप कर जाता है इसके अंदर। तो ये चीजें आपने याद रखनी, जितनी मैंने बताई है यही इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। लेकिन फिर भी आप देख सकते हो इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन इसको पब्लिश करता है, इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में है, यूएस इसमें टॉप करता है, यूके का सेकंड स्थान है सऊदी अरबिया के साथ, मतलब दोनों कंट्रीज को सेकंड पॉइंट पे रखा गया, लेकिन आपने याद नहीं रखना। एशिया पैसिफिक में जरूर याद रखेंगे साउथ कोरिया और सिंगापुर पहले स्थान पे, और इंडिया का एशिया पैसिफिक में स्थान कौन सा है, चौथा है। और साइबर सिक्योरिटी जो है वो पांच जो पिलर्स के बेसिस पे डिसाइड की जाती है कि कौन सी कंट्री कौन से नंबर पे है। बेसिकली जो इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन की एक सौ तिरानवे मेंबर स्टेट्स हैं और साथ में जो पैलेस्टीन है, सबको मिला के जो साइबर सिक्योरिटी का ग्लोबल रैंक देखा जाता है। इसमें लीगैलिटी देखी जाती है, मतलब लीगल मेजर देखे जाते हैं, टेक्निकल मेजर देखा जाता है, ऑर्गेनाइजेशन मेजर देखा जाता है, कैपेसिटी डेवलपमेंट देखी जाती है, कॉपरेशन देखी जाती है। सारी चीजों को देख के ही ये रैंकिंग निकाला जाता है। और इसमें क्वेश्चन बेस्ड एक ऑनलाइन सर्वे होता है जिसके बेस पे ये रैंकिंग को निकाला जाता है। तो आपने तीन चार चीजें इस क्वेश्चन के अंदर याद रखनी है जो भी मैंने आपको बताई हैं। लेकिन ये भी इंडेक्स जो आप देख रहे हो, ये रैंकिंग जो आप देख रहे हो, ये भी इंपॉर्टेंट है, खास करके इंडिया के मायने से। जैसे कि आप देख रहे हो फोर्थ रैंक, फोर्थ रैंक दोस्तों इंडिया का रिसेंटली कौन से इंडेक्स में आया है, ये आया है रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर, जो कि एक ऐसा इंडेक्स था जिसमें बताया गया कि कौन सी कंट्री में कितनी ज्यादा अट्रैक्टिवनेस है रिन्यूएबल एनर्जी को लेके। तो इस इंडेक्स का नाम है renewable energy country attractiveness index. इसमें इंडिया का स्थान जो है फोर्थ है और टॉप कंट्री कौन सी है, United States of America. Forty ninth rank India का दो आ, लिस्ट के अंदर जो है वो फोर्टी नाइन्थ है। एक तो गुड गवर्नेंस इंडेक्स के अंदर याद रखना है फोर्टी नाइन्थ रैंक है, और इसमें टॉप किसने किया था गुड गवर्नेंस इंडेक्स के अंदर, फिनलैंड ने टॉप किया था। और एक और इंडेक्स है जिसमें फोर्टी नाइन था, वो था इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स, याद रखना है इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स 2021 का ही, और इसमें भी फोर्टी नाइन्थ रैंक था, लेकिन इसमें टॉप किसने किया था? स्वीडन ने टॉप किया था। फोर्टियथ रैंक इंडिया का फोर्टियथ स्थान था दोस्तों इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स में, इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स के अंदर जो कि 2021 का ही है, इसमें फोर्टी स्थान था इंडिया का और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने टॉप किया है। तो अब देखोगे अगर रिन्यू अट्रैक्टिवनेस में यूनाइटेड स्टेट्स ने टॉप किया है, साइबर सिक्योरिटी में यूनाइटेड स्टेट्स ने टॉप किया है और internet international inclusive internet index में भी यूएसए ने टॉप किया है। तो सारे के सारे इंडेक्स को थोड़ा सा एक बार लिख लेना है, शॉर्ट फॉर्म में लिख लेना है ताकि आपको सारे के सारे याद रहें। नेक्स्ट आते हैं who became the youngest ever chess grand master. Most most important question है दोस्तों, ये आपको एसबीआई में हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आपको मिलेगा ही मिलेगा। Youngest ever chess grand master. इससे पहले ये जो आप कह सकते हो टाइटल था youngest ever chess grand master का, ये सर्जे के पास था, सर्जे क्रैचकिन के पास था अगर पूरा नाम लोगे। इन्होंने 12 साल और 7 महीने की उम्र में जो है वो चेस ग्रैंड मास्टर का टाइटल जीता था। लेकिन अब एक इंडियन अमेरिकन है जो इस रिकॉर्ड को तोड़ चुके हैं, मात्र चार महीने का गैप है या तीन महीने का आप कह सकते हो, अभिमन्यु मिश्रा। इसका आंसर क्या होगा क्वेश्चन का? अभिमन्यु मिश्रा, क्योंकि ये मात्र जो है वो कितने साल के हैं? बारह साल के ही हैं, लेकिन चार महीने हैं दोस्तों। बारह साल चार महीने पच्चीस दिन के हैं केवल, और इंडियन अमेरिकन चेस प्लेयर हैं जिन्होंने ये टाइटल जो है वो जीता। और किसको हराया है ये याद रखना है, लियोन मेंडोका जी को हराया है। मतलब आ, ये भी जो है वो इनकी एज भी बहुत कम है और ये मतलब इन्होंने भी रिसेंटली जो है वो ग्रैंड मास्टर जीता था, याद रखने की जरूरत नहीं, लेकिन फिर भी याद रखना है कि इसको हराया था, ये जरूर याद रखना है आपने। और यहाँ पे देखोगे इंडियन ओरिजिन अमेरिकन अभिमन्यु मिश्रा, और बहुत ही आप देख सकते हो कि शातिर सी लुक दे रहा है ये बच्चा, बारह साल का है, बारह साल चार महीने का, और आप देख सकते हो कितने ध्यान से वो मतलब अपनी निगाह उस लक्ष्य के ऊपर टिकाई बैठा है जिसको इसने हासिल करना है। तो इसी तरह से आपने भी जो है, जो बच्चे एसबीआई की तैयारी कर रहे हैं उनका एग्जाम आने वाले, तो इसी तरह से लक्ष्य को देखते रहें। और youngest ever chess grand master player बन चुके हैं। तो इंडियन अमेरिकन है ये याद रखना है। और ये ग्रैंड मास्टर टूर्नामेंट कहां पे हुआ था? बुदापेस्ट हंगरी के अंदर ये टूर्नामेंट हुआ था, इतना याद रखेंगे। और किसके रिकॉर्ड को तोड़ा है ये भी याद रखेंगे, सरजी जिन्होंने ये रिकॉर्ड हासिल किया था बारह साल सात महीने में, और उन्नीस साल हो गए थे दोस्तों इस रिकॉर्ड को किसी ने नहीं तोड़ा था, याद रखोगे इसको। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के ऊपर, who won Diana award 2021 for their contribution during COVID nineteen. तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ये डायना अवार्ड जो है वो मतलब किसके नाम से दिया जाता है। तो शायद आपने एक नाम सुना होगा प्रिंसेस डायना, जिनको प्रिंसेस ऑफ वेल्स कहा जाता है, उनके नाम से ये अवार्ड पड़ा। और ये जो चैरिटी है मतलब डायना अवार्ड के नाम से एक स्थापित की गई थी ताकि उन लोगों को चैरिटी दे सके जो सोसाइटी के गुड के लिए कुछ ना कुछ करते हैं, सोसाइटी के कुछ ना कुछ काम आते हैं। तो उनके बेटे आप कह सकते हो विलियम एंड हैरी, जो कि प्रिंस हैं, तो दोनों जो है वो हेल्प करते हैं इसके लिए। और ये अवार्ड इस साल जो है वो ये तीनों इंडियंस को मिला और दिल्ली के स्टूडेंट्स हैं यार तीनों के तीनों। कैफ अली जो कि आप कह सकते हो जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, सना मित्तर जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ वारविक के स्टूडेंट हैं, और देवऋषि रंजन जो कि लेडी श्री राम कॉलेज के स्टूडेंट हैं। तो इन तीनों ने इस मेडल को जीता है। क्यों जीता है इस अवार्ड को? क्योंकि इन्होंने कोविड नाइन्टीन के दौरान सोसाइटी की हेल्प की है, इसलिए इनको ये रोल ऑफ ऑनर दिया गया है। तो Diana award roll of honour क्यों दिया गया? इनकी कॉन्ट्रीब्यूशन के लिए सोसाइटी को कोविड नाइन्टीन के दौरान इन्होंने बहुत से लोगों की हेल्प की है। और डायना अवार्ड के बारे में मैं दोनों चीजें आपको बता चुका हूं, तो याद रखना है किसके नाम से और किसको मिला। Simple question, simple answer. Next आते हैं वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर, लेकिन फिर से सारे बच्चों से कहना चाहूंगा वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। यही एक मोटिवेशन आप प्रोवाइड कर सकते हो और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने लिंक दिया हुआ है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन है, which organisation release the world first report on the use of artificial intelligence in the health care sector. तो पहली बार एक वर्ल्ड लेवल पे ये रिपोर्ट पेश की गई है कि हेल्थ सेक्टर के अंदर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के अंदर क्या चैलेंजेस हैं, किस तरह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का हम हेल्थ केयर सेक्टर में यूज कर सकते हैं। तो ये report by default health care sector से है, तो किसके द्वारा लॉन्च की गई होगी? World health organisation. ये इसलिए वेरी इंपॉर्टेंट में कवर कर रहे हैं क्योंकि ये पहली रिपोर्ट है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और हेल्थ सेक्टर को आपस में जोड़ती है। तो आप देखोगे World Health Organization issues first global report artificial intelligence in the health. इतना ही याद रखोगे तब भी क्वेश्चन कवर आ जाएगा। लेकिन आ, इस पूरी रिपोर्ट का नाम क्या है? Ethics and governance of artificial artificial intelligence for health. मतलब किस तरह से हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को गवर्न करेंगे, किस तरह से वो मर्यादा को भंग नहीं करेगी, मतलब आपकी डाटा प्राइवेसी है, सिक्योरिटी है, आप कह सकते हो कि आपका डाटा इतना ज़्यादा उनके पास चला जाएगा, थर्ड पार्टी डाटा चला जाएगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एल्गोरिदम है, तो कहीं कोई चीज़ गलत ना हो जाए, तो वो चिंता का जरूर विषय है, लेकिन उसको टैकल किया जाएगा इस टेक्नोलॉजी के थ्रू। तो डब्ल्यू एच ओ ने छह प्रिंसिपल्स को कहा है कि हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को पब्लिक इंटरेस्ट के लिए यूज कर सकते हैं, जैसे कि आप कह सकते हो कि ट्रांसपेरेंसी और इंटेलिजिबिलिटी जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की सबसे ज्यादा उसको यूज कर सकते हैं, ह्यूमन वेलबींग को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू पब्लिक हेल्थ के थ्रू इंप्रूव कर सकते हैं, और साथ ही साथ जो मेडिकल डिसीजन है या पेशेंट को पेशेंट का मेडिकल डाटा है उसको प्रोटेक्ट करना है, उसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज कर सकते हैं। तो इस तरह के छह प्रिंसिपल जो हैं वो उन्होंने अलग अलग लेवल पे बताए हैं। और डब्ल्यू एच ओ ने ये रिपोर्ट अकेले तैयार नहीं की, उन्होंने इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स के साथ जो है वो अपने विचार जो है वो साझा किए, जिसके बाद जो है वो उन्होंने ये रिपोर्ट को तैयार किया, जो कि अब हर कंट्री यूज कर सकती है अपने रिस्क को मिनिमाइज करने के लिए और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बेनिफिट लेके के। तो ये रिपोर्ट बहुत काम आने वाली है हर कंट्री के लिए। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आपने जरूर याद रखना है, इसके जो हेड हैं वो टेड्रॉस हैं। मेरे ख्याल से कोविड नाइन्टीन के बाद हर बच्चे को पता होगा कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर जनरल कौन है। और 1948 में इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों, सेवन्थ ऑफ अप्रैल को। और आपको पता है सेवन्थ ऑफ अप्रैल को हम एक दिन भी मनाते हैं, world health day, World Health Organization की स्थापना के दिन। और इसी तरह से आपने याद रखना है इसका हेडक्वार्टर वो तो जिनेवा ही होगा। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के ऊपर।
India and which country began construction of unit five and six of Kudankulam nuclear plant. तो दो चीजें पहले आपको पता होनी चाहिए कि कुंडाकुलम न्यूक्लियर प्लांट कहाँ पे है। एक तो ये पता होना चाहिए तमिलनाडु के अंदर है और ये इंडिया का सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट है, ये आपने याद रखना है कुंडाकुलम। तो अपने आप में एक इंपॉर्टेंट हो जाती है दोस्तों कुंडाकुलम के बारे में। और इसका पहला और दूसरा यूनिट जो है वो ऑलरेडी ऑलरेडी वर्किंग है, तीसरा और चौथा अंडर कंस्ट्रक्शन है। इवन आप कह सकते हो कि एडवांस स्टेज में चल रहा है, 2026-27 तक कंप्लीट हो जाएगा। और अभी जो पांचवें और छठे यूनिट की बात हो रही है, तो एक कंपनी है जिसका नाम क्या है, रोसातोम, याद रख सकते हो रोसातोम। रोसातोम जो है वो कौन सी कंट्री की कंपनी है, रशिया की। तो ये और साथ में nuclear power corporation of India दोनों मिलके पांचवें और छठे यूनिट के ऊपर जो है वो काम कर रहे हैं। उनका कंस्ट्रक्शन वर्क जो है वो क्या हो चुका है, स्टार्ट हो चुका है। तो आप देख सकते हो Russia begins construction of fifth unit of Kudankulam nuclear power plant. और यहाँ पे आप देख सकते हो कंस्ट्रक्शन जो है वो स्टार्ट हो चुका है। वैसे ये पूरा कुंडाकुलम प्रोजेक्ट का फर्स्ट यूनिट जो है वो 2002 में स्टार्ट हो गया था बनना, लेकिन उसके बाद जो है वो आप कह सकते हो धीरे धीरे करके जो है वो ये पार्ट जो है वो कंप्लीट हुआ फर्स्ट और सेकंड का, फिर थर्ड और फोर्थ कंस्ट्रक्शन में आए। वैसे तो ये 2018 में ही पूरा हो जाना था, लेकिन अभी जो है वो शायद पूरा जाके 2032 या 2035 तक कंप्लीट होगा। कुंडाकुलम जो है वो लार्जेस्ट न्यूक्लियर पावर स्टेशन है, बात कर चुके हैं। और ये तीसरा और चौथा यूनिट एडवांस स्टेज में 2026-27 में कंप्लीट हो जाएगा, पांचवा छठा उसके बाद जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। और इसमें जो रोसातोम और नेशनल या आप कह सकते हो nuclear power corporation of India company है, वो छह पावर रिएक्टर बनाएगी हजार मेगावाट के, हजार मेगावाट के छह पावर रिएक्टर। और कुंडाकुलम जगह पे जो है वो मतलब कुंडाकुलम जो एक एरिया है वहां पे इसको बनाया जाएगा। तो ये चीजें जो है वो आपने याद रखनी है। रशिया बना रहा है वहां पे, इंडिया जो है वो सहयोग कर रहा है, तो दोनों चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के ऊपर। Which bank launch salute doctors a digital and instant banking solution. आपको पता है सैल्यूट डॉक्टर, क्योंकि डॉक्टर्स डे है 1 जुलाई को, तो बाय डिफॉल्ट सैल्यूट डॉक्टर नाम से एक बैंक ने एक इंस्टेंट बैंकिंग सोल्यूशन जो है वो निकाला है। तो आपने सिंपली बस इतना याद रखना है, सैल्यूट डॉक्टर्स और बैंक का नाम क्या है, आईसीआईसीआई। नेशनल डॉक्टर डेज को आ, ये डॉक्टर्स को कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, तो इसलिए डिजिटल और इंस्टेंट बैंकिंग सोल्यूशन जो है वो मेडिकल डॉक्टर्स के लिए इन्होंने तैयार किए हैं। इसमें बहुत सी चीजें जो मेडिकल डॉक्टर्स को दे रहे हैं, लेकिन कौन से प्लेटफॉर्म के थ्रू दे रहे हैं, आईसीआईसी स्टैक। ये हमने बहुत बार कवर कर लिया क्वेश्चन को, वेरी इंपॉर्टेंट में, मोस्ट इंपॉर्टेंट में, क्योंकि आईसीआईसी स्टैक जो है वो आईसीआईसी का एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो उन्होंने 2020 में लॉन्च किया था, जिसमें जितनी भी बैंकिंग सर्विसेज है डिजिटली वो आपको एक ही प्लेटफॉर्म पर मिल जाएंगे, उसको आईसीआईसी स्टैक कहा गया। और अब इस जो आप बात कर रहे हो इसकी सैल्यूट डॉक्टर्स की, इसके अंदर जो है वो वैल्यू एडेड सर्विसेज जो हैं वो डॉक्टर्स को दी जाएंगी। वो डॉक्टर्स कोई भी हो सकते हैं, लाइक मेडिकल स्टूडेंट्स हो सकते हैं, सीनियर मेडिकल कंसल्टेंट्स हो सकते हैं, इवन हॉस्पिटल के ऑनर्स हो सकते हैं, क्लिनिक के ऑनर्स हो सकते हैं, उन सबको ये सुविधाएं जो है वो दी जाएंगी। और इनको तीन तरह के अलग अलग वेरिएंट्स मतलब सेविंग अकाउंट के दिए जाएंगे। एक वेल्थ से रिलेटेड होगा, एक प्लेटिनम अकाउंट होगा, एक गोल्ड अकाउंट होगा, जिसमें वेल्थ नाम से पता लग रहा है वेल्थ मैनेजमेंट के बारे में, गोल्ड एंड प्लेटिनम मतलब आपको पर्सनल बेनिफिट या फिर फैमिली को बेनिफिट्स के लिए दिया जाएगा। और इसमें अलग अलग तरह की लोन कैटेगरीज जो है वो बनाई गई हैं, जैसे कि डॉक्टर जो है वो होम लोन ले सकते हैं पाँच करोड़ रुपए तक का। इवन जो बैंक है वो मेडिकल एजुकेशन लोन भी प्रोवाइड करेगा एक करोड़ रुपए तक का, और उसके लिए एक स्पेशल कैटेगरी जो है वो बनाई जाएगी। पर्सनल लोन दे रहा है बैंक पच्चीस लाख रुपए का, लेकिन ओनली डॉक्टर्स, और डॉक्टर्स का मतलब है मेडिकल स्टूडेंट्स भी उसके अंदर आएंगे, क्योंकि वो भी एक तरह के आप कह सकते हो डॉक्टर इन ट्रांजिशन है। बिल्कुल याद रखोगे इसको। आईसीआईसीआई के बारे में हो चुका है, सारी चीजें कवर कर चुके हैं। इंपॉर्टेंट है सैल्यूट डॉक्टर नाम से प्रोग्राम आईसीआईसीआई। आईसीआईसीआई की स्थापना 1955 में की गई थी, लेकिन ये इनकॉर्पोरेट किया गया 1994 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बच्चे बच्चे को पता है यार, हेडक्वार्टर तो मुंबई में है। एमडी और सीईओ बहुत बड़ी मात्रा में हम ऐसे क्वेश्चन कर चुके हैं, खास करके एचडीएफसी और आईसीआईसीआई के बारे में। मेरे ख्याल से बताने की भी जरूरत नहीं, बच्चों के जुबान पे वैसे ही आ जाएगा संदीप बख्शी। टैगलाइन क्या है? हम है ना ख्याल आपका। सारी चीजें इंपॉर्टेंटली याद करके अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ेंगे। What is the name of editor of Sudharma, India's only Sanskrit newspaper और डेली रिसेंटली पास्ड अवे? तो यार बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खास करके अगर एग्जामिनर के ध्यान में आ गया तो मेरे ख्याल से एग्जामिनर क्वेश्चन जरूर डालेगा कि यार एक ही न्यूज़पेपर है जो संस्कृत में आता है पूरे इंडिया में, जिसका नाम क्या है? सुधर्मा, और उसके जो एडिटर थे उनका देहांत हो गया है। तो उस एडिटर का नाम आपने बताना है जिसका रिसेंटली देहांत हो गया, क्योंकि उनके फादर ने जो है वो इसको स्टार्ट किया था, और नाम है उनका केवी संपत कुमार। तो आप यहाँ पे देख सकते हो केवी संपत कुमार का फोटो, एडिटर हैं इस न्यूज़पेपर के और इनका देहांत हो चुका है। और आप यहाँ पे देख सकते हो KV Sampath Kumar along with his wife Vidhi K S Jayalakshmi was honoured with the Padma Shri for literature and education in 2020। मतलब लास्ट ईयर ही जो है वो इनको आप कह सकते हो कि ये पद्मश्री अवार्ड जो है वो दिया गया है। लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है कि ये संस्कृत न्यूज़पेपर है, इससे ही आपको जो है वो सारी चीजें याद रहेंगी। मतलब संस्कृत न्यूज़पेपर, नाम क्या है उसका? सुधर्मा। और साथ ही साथ आपने याद रखना है कि ये न्यूज़पेपर इनके फादर ने स्टार्ट किया था, जो कि एक बहुत ही बड़े संस्कृत स्कॉलर है, नाम याद रखने की जरूरत नहीं। 1970 में ये न्यूज़पेपर जो है वो स्टार्ट किया गया था। और संपत कुमार जो है वो सुधर्मा को अपनी फादर की डेथ के बाद 1990 के बाद से चला रहे हैं। और इन्होंने आगे इसको कैसे बढ़ाया, इन्होंने ई पेपर स्टार्ट किया, इन्होंने डिजिटल माध्यम से न्यूज़पेपर को भेजना स्टार्ट किया ताकि जो संस्कृत स्कॉलर्स हैं वो पूरे वर्ल्ड में इसको पढ़ सकें। तो इस तरह के इनिशिएटिव जो हैं वो के वी संपत कुमार ने जो है वो किए हैं। तो जरूर याद रखेंगे, नाम न्यूज़पेपर का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और उनके एडिटर का उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ेंगे।
A book titled Fiercely Female, the Dutee Chand story authored by whom? तो दोस्तों फिर से दुती चंद के बारे में बात हो रही है। एक एक्सेप्शनल स्पोर्ट्समैनशिप जो है वो आपको दुती चंद में मिलेगी और आप कह सकते हो कि इनकी जर्नी जो है वो बहुत कठिन रही है, क्योंकि पूरे इंडिया की फर्स्ट ओपनली होमोसेक्सुअल एथलीट जो है वो कौन है, वो है दुती चंद। ओपनली बोल रहा हूं मैं वर्ड साथ में, ओपनली होमोसेक्सुअल एथलीट। और ये बुक उनके चैलेंजेस के बारे में है, उन्होंने जो दिक्कतें फेस की हैं उसके बारे में है, और ये बुक लिखी है संदीप मिश्रा ने। तो आप यहाँ पे देख सकते हो book titled Fiercely Female a Dutee Chand story by Sandeep Mishra. और यहाँ पे दुती चंद का आप फोटो देख सकते हो। और uh, मतलब ओनली इंडिया की होमोसेक्सुअल एथलीट है, ओपनली होमोसेक्सुअल एथलीट है, और किस तरह से अपनी जेंडर आइडेंटिटी के कारण ये सुर्खियों में रही उसके बारे में इन्होंने बताया हुआ है। किस तरह से इनको 2014 में कॉमनवेल्थ गेम्स को खेलने से रोक दिया गया था, इनको ड्रॉप कर दिया गया था 2014 में, ताकि अपनी जो आइडेंटिटी थी फाल्स जेंडर आइडेंटिटी क्लेम के बेसिस पे इनको रोक दिया गया था। लेकिन बाद में वो इनके डिसीजन फेवर में गया, जब ये आर्बिट्रेशन ऑफ स्पोर्ट मतलब स्पोर्ट्स के कोर्ट में गया तो वहां पे जो है वो रोक लगा दी गई थी और इनके ऊपर जो है वो रोक हटा दी गई। और पहली इंडियन वुमेन है जो गोल्ड मेडल जीतती हैं 100 मीटर ग्लोबल रेसिंग इवेंट के अंदर, 100 मीटर ग्लोबल रेसिंग इवेंट के अंदर जो कि इटली में हुआ था। और ये हम बात करें 2019 की इटली के अंदर। और थर्ड वुमेन है दोस्तों, ये भी आप याद रखोगे, फिफ्थ इंडियन है to qualify for the 100 meter racing event in Olympics and she qualified for 2019 Rio Olympics. तो इतनी बड़ी मतलब दिलचस्प कहानियां जो हैं वो जुड़ी हुई हैं अलग अलग प्लेयर्स के साथ। आप जो देखते हो वो बना बनाया एक प्लेयर देख लेते हो, लेकिन उसके पीछे की जो जर्नी है वो बहुत ही मोटिवेशनल है, बहुत ही ज़्यादा आप कह सकते हो भावुक है, जो कि आपको बहुत ज़्यादा आगे लेके जा सकते हैं। इसलिए ऐसे प्लेयर्स की स्टोरी को पढ़ना, ऐसे प्लेयर्स की स्टोरी को जानना बहुत ज़रूरी है। इसलिए ये बुक स्पेशली लिखी गई है संदीप मिश्रा के द्वारा। तो ऑथर जो है वो आप ज़रूर याद रखोगे। लेकिन जो आप यहाँ पे ऑथर और देख रहे हो ये भी जो है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों। लाइक आप देख रहे हो यहाँ पे अनिंद्या दत्ता, इन्होंने रिसेंटली एक बुक लिखी थी एडवांटेज इंडिया, याद रखोगे Advantage India the story of Indian tennis. Jeet Thayil, इन्होंने बुक लिखी थी नेम्स ऑफ द वुमेन, याद रखोगे names of the women. Anant Vijay बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है, डायनेस्टी टू डेमोक्रेसी, डायनेस्टी कहा है राहुल गांधी क्योंकि अमेठी से हार गए थे, डेमोक्रेसी का है स्मृति ईरानी को। Dynasty to democracy the untold story of Smriti Irani triumph, तो याद रखोगे। नेक्स्ट आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर, the state and UT launched Hausla scheme to promote women entrepreneurship. तो वुमेन एम्पावरमेंट के लिए ज्यादा से ज्यादा वुमेन बिजनेस को आगे बढ़ा सकें तो उसके लिए एक प्रोग्राम स्टार्ट किया जिसका नाम क्या है हौसला, कीवर्ड याद रखोगे। और ये स्टार्ट किसने किया है, जम्मू एंड कश्मीर ने। तो याद रखोगे, इसका मतलब मैं बात कर रहा हूं इनके लेफ्टिनेंट और लेफ्टिनेंट गवर्नर जो कौन है, मनोज सिन्हा जी, उन्होंने इस हौसला स्कीम का उद्घाटन किया है ताकि वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप को हम आगे बढ़ा सकें, स्पेशली जम्मू एंड कश्मीर के अंदर। तो आ, ये इंप्लीमेंट कौन करेगा? Jammu and Kashmir trade promotion organisation करेगी। तो Jammu and Kashmir trade promotion organisation जो है वो small and medium enterprises forum के साथ मिलकर जो है पांच महीने का हौसला प्रोग्राम जो है वो जुलाई 2021 में स्टार्ट करेगी। और इसमें सबसे पहले 100 इंडियन वुमेन एंटरप्रेन्योर्स को जो है वो टारगेट किया जाएगा, उनको ट्रेनिंग दी जाएगी, उनको सिखाया जाएगा, उनको हर तरह की सहायता दी जाएगी बिजनेस को आगे बढ़ाने में। और जो हमारे पास मनोज सिन्हा जी हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर, वो फाइनेंशियल एड भी प्रोवाइड करेंगे पचास हजार यूथ को बैक टू विलेज प्रोग्राम के थ्रू, ताकि वो अपने ट्रेडिशनल मेथड्स को ना छोड़ सकें, अपने ट्रेडिशनल मेथड्स को जारी रखें। तो ये हौसला जो है वो आपके लिए कीवर्ड रहेगा और जम्मू कश्मीर साथ में याद रखोगे। जम्मू कश्मीर में दोस्तों आपको लेफ्टिनेंट गवर्नर तो पता लग गए हैं, लेकिन यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है और भी चीजें जो कि हैं नेशनल पार्क्स जो आपको जम्मू कश्मीर में मिलेंगे। जैसे कि आपको मिलेगा यहाँ पे Dachigam national park, Dachigam national park, यहाँ पे आपको मिलेगा Kishtwar national park, Gulmarg wild life sanctuary आपको यहाँ पे मिल जाएगी, किल गुलमार्ग, और यहीं पे आपको मिलेगा सलीम अली नेशनल पार्क। तो ये सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, चारों के चारों इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे। नेक्स्ट आते हैं, what is the theme of national doctors day 2021। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि नेशनल डॉक्टर डे जो है वो कौन से दिन मनाया जाता है। मैं पहले भी बात कर चुका हूं, जब हमने सल्यूट डॉक्टर नाम से आईसीआईसी का प्रोग्राम स्टार्ट किया था, तब एक जुलाई, जून, जून नहीं दोस्तों, एक जुलाई, एक जुलाई को नेशनल डॉक्टर डे मनाया जाता है। और इसका जो थीम है वो इस बार का क्या है, सेव द सेवियर्स। और किसकी तरफ से डिक्लेयर किया गया थीम? I M A की तरफ से, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की तरफ से इसको डिक्लेयर किया गया है। तो याद रखना है कि डॉक्टर्स डे कब मनाया जाता है, 1 जुलाई को मनाया जाता है। और दूसरी चीज जो इसमें याद रखने वाली है कि इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन कौन है, वो है इंडियन मेडिकल एसोसिएशन। तो नेशनल डॉक्टर्स डे 1 जुलाई 2021। और ये दोस्तों बर्थ और डेथ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करता है डॉक्टर बिधान चंद्र रॉय, जिनको हम डॉक्टर बीसी रॉय के नाम से जो है वो जानते हैं। और बीसी रॉय ओनली आप कह सकते हो डॉक्टर से ही फेमस नहीं है, वो वेस्ट बंगाल के दूसरे चीफ मिनिस्टर भी रह चुके हैं, second chief minister of West Bengal. और कब से लेके कब तक रह चुके हैं, नाइनटीन, 1948 से लेके 1962 तक वो चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं वेस्ट बंगाल के। 1962 में इनका देहांत हुआ था और नाइनटीन, आ, एटीन, 1882 में जो है वो इनका जन्म हुआ था। लेकिन दोनों ही डेट 1 जुलाई है, 1 जुलाई को जन्म हुआ, 1 जुलाई को देहांत हुआ, तो इनके दिन से फिर 1 जुलाई को क्या मनाने लग गए हम, नेशनल डॉक्टर्स डे। और इनको भारत रत्न का सम्मान भी दिया गया 1960।
में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें हैं और यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन इंपॉर्टेंट है आईएमए, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली मिलेगा और नेशनल प्रेसिडेंट कौन है? डॉक्टर राजन शर्मा। याद रखोगे डॉक्टर राजन शर्मा। और दोस्तों साथ में एक चीज और याद रखनी है, यहाँ पे जो आपको और थीम्स मिल रहे हैं ये भी जो है वो किसी ना किसी तरह से रिलेटेड है, थोड़ा बहुत किससे, हेल्थ से रिलेटेड है। लाइक अगर आप देखोगे, अभी मैंने आपको आ, बताया था एक तो नेशनल हेल्थ डे का। नेशनल हेल्थ डे का क्या है? Building a fairer healthier world for everyone. ये 7 अप्रैल को जो है वो ये दिन मनाया जाता है और ये नेशनल हेल्थ डे का क्या है, थीम है। तो इसको भी आपने याद रखना है कि ये national even sorry national world health day का जो है वो थीम है। Next second, save lives clean your hands, और ये थीम है दोस्तों वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे। हाथ को धोना है तो by default hand hygiene day है और ये 5 मई को जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है। और मेजरमेंट फॉर हेल्थ बहुत बार कर चुके हैं, वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे अभी लास्ट महीने ही हमने इसको सेलिब्रेट किया है, कब? 20 मई को। तो ये सारे के सारे दिन किसी ना किसी तरह से हेल्थ से रिलेटेड है, तो आपने इसको याद रखना है। नेक्स्ट आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर। इंडियन नेवी और कौन सी कंपनी के बीच में टाई अप हुआ है ताकि वो नई टेक्नोलॉजी को यूज कर सकें और नए तरह के वेपन्स, नई तरह की चीजें बना सके इंडियन नेवी के लिए और उनकी जो क्षमता है वो और भी बढ़ाई जा सके, खास करके आत्मनिर्भर भारत को मजबूत किया जा सके। तो आंसर है भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। तो आंसर याद रखोगे बीईएल। तो दोनों इंडियन नेवी भी और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड भी दोनों मिलकर एक ज्वाइंट टेक्नोलॉजिकल इंक्यूबेशन फॉर्म बनाएंगे जो कि इमर्जिंग टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करेगा। और इंडियन नेवी ने ये पैक्ट साइन किया भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ। यही याद रखना है, इसमें नया टेक्नोलॉजिकल इंक्यूबेशन फॉर्म बनाया जाएगा। इसके अंदर वो देखेंगे कि वेपन्स और सेंसर्स को किस तरह से नए तरीके से यूज किया जा सकता है, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी को नए तरीके से यूज करना है, इमर्जिंग टेक्नोलॉजी मतलब artificial intelligence, machine learning, quantum computing, cloud computing, robotics, इन चीज़ों को कैसे हम यूज कर सकते हैं वेपन्स बनाने में, अलग अलग तरह की चीज़ों को बनाने के लिए इंडियन नेवी के लिए। तो आत्मनिर्भर भारत को हमने क्या करना है, इंप्रूव करना है, नए नए स्टार्टअप्स जो हैं वो डिफेंस सेक्टर के अंदर लेके आने हैं, क्योंकि आपको पता है कि मई 2020 में जब से कोविड नाइन्टीन जो है वो बेसिकली स्टार्ट हुआ है, आप कह सकते हो इंडिया के अंदर लॉकडाउन था उस टाइम पे, तो एक 20 लाख करोड़ रुपए का पैकेज जो है वो अनाउंस किया गया था, जो कि हमारी जीडीपी का 10% है, वो अनाउंस कर दिया गया कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक से उबरने के लिए। और 5 पिलर्स जो रखे गए थे वो क्या थे? इंफ्रास्ट्रक्चर था, आप कह सकते हो डेमोग्राफी थी, डिमांड थी, इकोनॉमी थी। अगर इसको इंप्रूव कर देते हैं तो by default India self reliant बन जाएगा। तो ये सारी चीजों के साथ अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ेंगे। विच स्टेट लॉन्च्ड जन सहायक आपका सहायक एप्लीकेशन? तो जन सहायक मतलब लोगों के लिए सहायक, आपका सहायक मतलब आपके लिए सहायक, एक ही बात है। तो पूरे देश के लिए सहायक मतलब आपके लिए सहायक। तो सारी एप्लीकेशन, सारी सुविधाएं एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल सकें, चाहे वो बिजनेस के लिए हो चाहे वो आम लोगों के लिए हो, तो उसके लिए एप्लीकेशन जो है वो लॉन्च की गई है। किसकी तरफ से की गई है? हरियाणा की तरफ से की गई है। तो आप देख सकते हो हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर जी, उन्होंने इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया है जन सहायक आपका सहायक नाम से। तो आप देख सकते हो ये everywhere any time any body, कोई भी सर्विसेज कहीं पे भी किसी भी तरह से किसी को भी चाहिए तो आप जो है वो इस एप्लीकेशन के माध्यम से वो सर्विसेज सरकार की यूज कर सकते हो।
और ये गवर्नमेंट टू सिटीजन सर्विसेज हैं, चाहे बिजनेस टू सिटीजन सर्विसेज हैं, वो आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाएंगी। क्योंकि हरियाणा की ऑलरेडी जो है वो बहुत सी स्कीम्स चल रही हैं और आप सोच भी नहीं सकते 551 गवर्नमेंट सर्विसेज चल रही हैं जो हरियाणा गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रहा है। मतलब इतनी सर्विसेज लोगों के लिए जो है वो प्रोवाइड की जा रही है हरियाणा गवर्नमेंट की तरफ से, और सारी आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे मिल जाए तो इससे अच्छी क्या बात हो सकती है। और साथ ही साथ इन्होंने एक लॉन्च किया मुख्यमंत्री शहरी निकाय स्वामित्व योजना। स्पेशली मैं एचसीएस के स्टूडेंट्स को कहना चाहूंगा जिनका 12 सितंबर को एग्जाम है एचसीएस प्रीलिम्स का, तो वो थोड़ा सा ध्यान से हरियाणा की न्यूज़ को पढ़ा करें और उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, खास करके जो अभी न्यूज़ आ रही है वो ज़्यादा आने के चांसेस हैं। तो मुख्यमंत्री शहरी निकाय स्वामित्व योजना, तो इसके अंदर क्या होगा कि जो आपके पास घर हैं, चाहे आपके पास दुकानें हैं, लीज पे ली हुई हैं, रेंट पे ली हुई हैं और आपको 20 साल हो चुके हैं, तो उनकी ऑनरशिप जो है वो आपको मिल सकती है, आपको उनकी ऑनरशिप मिल सकती है। और इवन कलेक्टर रेट में भी 50% डिस्काउंट जो है वो दिया जाएगा। लेकिन एक खास बात है इसमें याद रखना है कि जिन प्रॉपर्टीज को 20 साल हो गया है रेंट पे या लीज पे, उनकी ही बात हो रही है। साथ ही साथ इन्होंने demand side management AC scheme की भी जो है वो शुरुआत की है। ये एनर्जी कंजर्वेशन स्कीम है जिसके तहत क्या किया जाएगा, जो अर्बन और रूरल एरियाज है उसमें एनर्जी कंजर्वेशन को प्रमोट किया जाएगा। इवन हरियाणा गवर्नमेंट ने बहुत ही इंपॉर्टेंट एयर कंडीशनर बनाने वाली कंपनीज के साथ टाई अप किया है, जैसे डेक्कन है, वोल्टास है, ब्लू स्टार है, कि आप जो है वो डेढ़ टन का एक एसी बनाएं, उसका जो है वो आपको कॉस्ट सेविंग स्प्लिट एसीज बनाएं और वो आप 59% डिस्काउंट पे जो है वो एमआरपी पे जो है वो लोगों को प्रोवाइड करें। और इसमें जो लोग अप्लाई करेंगे ऑनलाइन फिर उनको जो है ये दिया जाएगा। इवन सरकार ने ये भी कहा है कि अगर आप नया एसी खरीदते हो अर्बन एरिया में तो हम आपको दो हज़ार रुपये की सब्सिडी देंगे, दो हज़ार रुपये गर्मी से राहत के लिए। और अगर आप ओल्ड एसी को रिप्लेस करवाते हो अर्बन एरिया के अंदर तो चार हज़ार रुपये सब्सिडी मिलेगी। लेकिन अगर यहीं रूरल एरिया में कोई बंदा एसी खरीदता है तो चार हज़ार रुपये की सब्सिडी सरकार देगी, लेकिन अगर रिप्लेस करवाता है तो आठ हज़ार रुपये की सब्सिडी सरकार की तरफ से दी जाएगी। तो ये सारी आ, मतलब डिटेल, टेक्निकल डिटेल जो है वो शायद एग्जामिनर ना पूछें, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ये मतलब मैनेजमेंट एयर कंडीशनर सर्विस जो है वो ये स्कीम और वन ऑफ इट्स काइंड है। मतलब ऐसा आपने सुना नहीं होगा कि एयर कंडीशनर लगाने के लिए सरकार सब्सिडी आपको दे रही है कि लगाओ भाई घर पे एयर कंडीशनर लगाओ, सरकार किसी को दे रही होगी। तो इसलिए मतलब थोड़ा सा ध्यान से इस न्यूज़ को पढ़ना है। और हरियाणा के बारे में मैं हमेशा ही कहता हूँ, खास करके हरियाणा के स्टूडेंट के लिए, कि बिल्कुल याद रखेंगे हरियाणा के बारे में। हरियाणा के जो गवर्नर हैं वो हैं सत्यदेव नारायण आर्य, सत्यदेव नारायण आर्य। और चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर जी हैं, कैपिटल चंडीगढ़ है। और दो नेशनल पार्क जो हैं वो जरूर याद रखेंगे, एक तो सुल्तानपुर, सुल्तानपुर याद रखना है दोस्तों, सुल्तानपुर नेशनल पार्क आपको गुड़गांव में मिलेगा, गुरुग्राम में मिलेगा। और कालेसर, कालेसर बहुत ही फेमस जगह है हरियाणा के अंदर, कालेसर नेशनल पार्क ये आपको मिलेगा यमुनानगर के अंदर। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन के ऊपर।
नेशनल चार्टर्ड अकाउंट्स डे कौन से दिन मनाया जाता है? जिस दिन डॉक्टर डे मनाया जाता है उस दिन चार्टर्ड अकाउंटेंट डे भी मनाया जाता है। तो याद रखना है 1 जुलाई ही आंसर होगा, मेरे ख्याल से ज़्यादा परेशानी नहीं होगी याद करने में। नेशनल चार्टर्ड अकाउंटेंट डे 1 जुलाई को मनाया जाता है। क्यों 1 जुलाई को मनाया जाता है? इस दिन इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की स्थापना हुई थी। इस दिन इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स की क्या हुई थी? स्थापना हुई थी। तो याद रखना है इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंट को हम ACAI भी कहते हैं। और किस ईयर में इसकी शुरुआत की गई है ये याद रखना है। इसका एक एक्ट बनाया गया था, चार्टर्ड अकाउंटेंट एक्ट ऑफ 1949। तो उस टाइम पीरियड पे जो इसकी शुरुआत की गई, तो 2021 में हम seventy third national chartered accountant day जो है वो मना रहे हैं। तो मतलब इसमें ऑर्गेनाइजेशन जो इंपॉर्टेंट होगी बाय डिफॉल्ट ICAI होगी और इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली है। प्रेसिडेंट कौन है? सीए निहार एन जमसूरिया जी। लेकिन फिर भी आपको कुछ नाम ना भी याद रहे तो ओनली निहार जो है वो थोड़ा सा रीड कर सकते हैं, क्वेश्चन पूछने के चांसेस कम है। नेक्स्ट आते हैं, which company has acquired encrypted messaging platform Wickr. तो आपको पता है विकर जो है वो एक मैसेजिंग एप्लीकेशन है जिसमें आप लाइक व्हाट्सएप की तरह जो है वो काफ़ी चीज़ें शेयर कर सकते हो। तो इस एप्लीकेशन को अक्वायर कर लिया गया, खरीद लिया गया है। कौन सी कंपनी के द्वारा? अमेजॉन की तरफ से खरीद लिया गया है। बेसिकली अमेजॉन वेब सर्विसेज की तरफ से इसको खरीद लिया गया है। अब अमेजॉन की अपनी अलग से मैसेजिंग एप्लीकेशन होगी, क्लाउड कंप्यूटिंग डिवीजन की तरफ से इसको खरीदा गया, मतलब अमेजॉन वेब सर्विसेज की तरफ से खरीदा गया है। और आपको यह भी पता होना चाहिए कि विकर जो है वो एक गवर्नमेंट एजेंसीज के साथ टाई अप करती है, मतलब गवर्नमेंट के मैसेजेस जो है वो लोगों तक पहुंचाती है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में। तो मतलब वहां पे ये बहुत ज़्यादा फेमस थी, तो इसलिए याद रखना है अमेजॉन ने इसको खरीद लिया है। बस इतना ही क्वेश्चन याद रखें, इसमें और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट आते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। मैं उम्मीद करता हूं कि आप हमें मोटिवेशन जरूर प्रोवाइड करेंगे इनमें से आ, जो है वो तीनों काम पूरे करके। और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, ये चौथा काम भी कर देना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक गिवन है। कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने 500 मिलियन डॉलर का लोन दिया है इंडिया को इनफॉर्मल वर्किंग क्लास को सपोर्ट करने के लिए? तो क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं कहूंगा क्योंकि इनफॉर्मल वर्किंग क्लास के लिए ऑर्गेनाइजेशन ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पैसा जो है पहले भी दे चुकी है, लेकिन अब दोबारा से ये 500 मिलियन डॉलर जो है वो दे रही है, तो वर्ल्ड बैंक की तरफ से ये राशि दी जा रही है ताकि जो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना है उसको भी हम सपोर्ट कर सकें। और इसमें जो मैच्योरिटी रखी गई है इस लोन की वो भी बहुत ज़्यादा है, लाइक साढ़े अठारह साल, मतलब 18.5 ईयर्स जो हैं वो मैच्योरिटी रखी गई है। 5 साल का ग्रेस टाइम पीरियड भी है, किसी तरह से लोन ना दे सको। इसमें दो ऑर्गेनाइजेशन पार्टिसिपेट करेंगे, एक तो आईडीए करेगा और एक IBRD, international bank for reconstruction and development करेगा। मतलब कुछ पैसे जो है वो कौन देगा? इंटरनेशनल डेवलपमेंट एजेंसी की तरफ से दिए जाएंगे और कुछ पैसे international banking international bank for reconstruction and development की तरफ से भी दी जाएंगे। और इस लोन को एक नाम दिया गया है creating a coordinated and responsive Indian social protection scheme. याद रह गया तो ठीक है, अदरवाइज कोई स्किप भी कर सकते हो इसको। वर्ल्ड बैंक के बारे में याद रखना है, वर्ल्ड बैंक की स्थापना 1944 में हुई थी, आईएमएफ के साथ ही की गई थी।
और इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में आपको मिलेगा और साथ ही साथ प्रेसिडेंट जो हैं वो डेविड आर मालपास हैं, डेविड मालपास हैं। और वर्ल्ड बैंक कंट्री जो डायरेक्टर इन इंडिया हैं वो याद रखने की जरूरत नहीं, कई जगह पे आपको नाम मिलेगा जुनेद अहमद, लेकिन याद ना करें उसको, सिर्फ डेविड मालपास याद रखें। और कितनी मेंबर कंट्रीज है? 189। आईएमएफ की कितनी है? 190। ये कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है। नेक्स्ट जो है वो इसको सिर्फ पिक्चर से समझेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं कहूंगा, लेकिन आपको फिर भी समझना पड़ेगा इसको क्योंकि क्वेश्चन है। NPST time pay gets note for third party UPI application. जैसे गूगल पे की एप्लीकेशन है, फोन पे की एप्लीकेशन है, वैसे ही आपको अब जो है वो एप्लीकेशन मिल सकती है एनपीएसटी की। कौन सी एप्लीकेशन? टाइम पे। और एनपीएसटी का मतलब है नेटवर्क पीपल सर्विसेज टेक्नोलॉजी। इनको NPCI national payment corporation of India की तरफ से थर्ड पार्टी जो है वो लाइसेंस मिल चुका है। थर्ड पार्टी का जो इनको हाँ चाहिए थी वो national payment corporation of India की तरफ से दे दी गई है। अब क्या होगा, जो ये third party application provider registration है, अब ये ऐसी एक एंटिटी बन जाएगी जो कि यूपीआई एप्लीकेशन बना सकता है और अपने कस्टमर्स को फैसिलिटेट कर सकता है कि वो यूपीआई बेस्ड पेमेंट्स कर सकते हैं। ये मतलब इसका फायदा होता है थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्रोवाइडर का। और टीपीएपी रजिस्ट्रेशन जो है वो अब इस कंपनी को जो है वो और पावर दे देगा कि वो डिजिटल सर्विसेज जो आप अपने partner bank current account customers को प्रोवाइड कर सकते हैं और इवन डायरेक्टली भी जो है वो लोग उनकी एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं पेमेंट को करने के लिए। और रजिस्ट्रेशन जो है बाय डिफॉल्ट हेल्प करेगा नेटवर्क पीपल सर्विस टेक्नोलॉजी को कि वो नए मर्चेंट्स जो है वो इनके साथ जुड़ेंगे, ताकि मैक्सिमम टू मैक्सिमम बैंक अगर इनके साथ जुड़ जाते हैं तो पेमेंट जो है वो आसानी से लोग कर सकते हैं। तो सिर्फ इतना ही न्यूज़ को याद रखना, अदरवाइज इसमें बहुत ज़्यादा कोई मतलब आपको रट्टा लगाने वाली कोई बात नहीं है, याद रखने वाली कोई बात नहीं है। नेक्स्ट फिर से एक क्वेश्चन जो कि आपने स्लाइड से ही याद रखना है कि आईसीसी का जो 2020 वर्ल्ड कप है 2021 का, जो कि कहाँ पे होना था दोस्तों, इंडिया में होना था, अब वो शिफ्ट कर दिया है क्योंकि पैंडेमिक के केसेस आपको पता है कि किसी भी तरफ से तीसरी जो आप कह सकते हो वेव है वो आ सकती है कोविड नाइन्टीन की, तो उसी डर से जो है वो इसको शिफ्ट कर दिया गया कहाँ पे, ओमान और यूनाइटेड अरब एमिरेट में। तो आंसर क्या होगा इसका, बोथ ए एंड सी होगा। तो याद रखना है ये अब चार वेन्यू में होगा, मतलब चार अलग अलग स्टेडियम्स में होगा और 17 अक्टूबर से ये स्टार्ट होगा, चार फोर्टीन नवंबर, नौ, चार नवंबर से नहीं, फोर्टीन नवंबर को क्या होगा, खत्म होगा ये। और इसमें 16 टीम्स जो हैं वो क्या लेंगी, हिस्सा लेंगी। और लास्ट टाइम वेस्ट इंडीज जो है वो I think, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, लेकिन 2016 में शायद जो है वो वेस्ट इंडीज इस टूर्नामेंट को जीता था। तो याद रखना है both A and C, Oman और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में। नेक्स्ट आते हैं वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर, और पहला है Abu Dhabi investment authority picked up minority stake in MobiKwik for twenty million dollar. इसमें कुछ याद करने वाला नहीं है, सिर्फ इतना याद रखना है कि अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी ने जो है वो आ, कुछ स्टेक जो है वो मोबीक्विक में खरीद लिया है और वो ऑलमोस्ट 150 करोड़ रुपीस का है। Next, competition commission of India ने अप्रूव कर लिया कि एसबी एनर्जी को अब अदानी ग्रीन जो है वो क्या कर सकते हैं, अक्वायर कर सकते हैं। दूसरा इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, merger of Tech Data to Synnex, इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, छोड़ दें इसको, सिर्फ ये याद कर लें कि एसबी एनर्जी को अदानी ग्रीन ने अक्वायर कर लिया है। फॉरेक्स रिजर्व इंडिया के बढ़ चुके हैं फाइनेंशियल ईयर 21 में और जो इंक्रीज हुए हैं 99.2 बिलियन जो है वो इतने फॉरेक्स रिजर्व इंक्रीज हो गए हैं। और करंट अकाउंट सरप्लस भी जो है वो 0.9% जो है वो इंडिया का जीडीपी का हो चुका है फाइनेंशियल ईयर 21 में आरबीआई का डाटा है। बहुत ही कॉम्प्लेक्स न्यूज़ है, जिनको इकोनॉमिक्स नहीं आती उनके लिए समझना थोड़ा सा मुश्किल होगा, तो एक हल्के में बता देता हूँ, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा कि ये करंट अकाउंट होता क्या है। देखो यार, जितना भी डोमेस्टिक इकोनॉमी है, लाइक पैसा गया पैसा आया डोमेस्टिक इकोनॉमी के अंदर, हमारे देश के अंदर, वो सारा का सारा पैसा हम बजट में डिस्कस कर लेते हैं, लाइक कितना खर्चा हुआ, कितना पैसा आया टैक्स से। लेकिन जो बाहर से पैसा आया और बाहर से पैसा गया उसको हम बैलेंस ऑफ पेमेंट कहते हैं। बैलेंस ऑफ पेमेंट को आगे दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, करंट अकाउंट में और कैपिटल अकाउंट में। करंट अकाउंट आगे दो पार्ट में डिवाइडेड होता है। कौन कौन से दो पार्ट में डिवाइडेड होता है? एक होता है हमारे पास बैलेंस ऑफ ट्रेड, एक होता है बैलेंस ऑफ इनविजिबल। ट्रेड का मतलब है वो वस्तुएं जिनका हम एक्सपोर्ट या इंपोर्ट करते हैं। इनविजिबल का मतलब वो सर्विसेज जिनका हम एक्सपोर्ट या इंपोर्ट करते हैं। ट्रेड का मतलब जिसको छू सकते हो, देख सकते हो। इनविजिबल मतलब जिसको छू नहीं सकते, देख नहीं सकते, उनका ट्रेड। तो करंट अकाउंट का मतलब हो गया एक्सपोर्ट एंड इंपोर्ट उन चीजों का इंडिया के अंदर एक साल के अंदर, चाहे वो गुड्स हैं चाहे वो सर्विसेज हैं, तो उसमें इंडिया को सरप्लस हुआ है, मतलब इंडिया को प्रॉफिट हुआ है कितना टोटल मिला के एक्सपोर्ट इंपोर्ट का 0.9% जो है वो जीडीपी का फाइनेंशियल ईयर 2021 में आरबीआई का डाटा कहता है। तो असलियत जो है वो आरबीआई की तरफ से आई है, लेकिन एक्चुअल में क्या है वो तो मतलब भगवान ही जानता है, लेकिन आरबीआई की तरफ से ये डाटा हमारे सामने आया। तो आपने एसबीआई के लिए क्या याद रखना है, 0.9% जो है वो याद रखेंगे, करंट अकाउंट सरप्लस कितना बताया है। Government retained the interest rate of the small saving schemes for quarter two for financial year 22। तो गवर्नमेंट ने रिटेन ही रखा है यार, मतलब क्वार्टर टू के लिए, तो क्वार्टर टू वाले क्वेश्चन आने के चांसेस जो है वो कम हो जाता है, like quarter one, quarter two, quarter three, मतलब क्वार्टरली क्वेश्चन जो है वो कम आते हैं। लेकिन ये काफी टाइम से सेम ही इंटरेस्ट रेट चल रहा है, जितनी भी स्मॉल सेविंग स्कीम्स हैं ये 1 अप्रैल 2020 से सेम ही चल रहा है, लाइक जब से कोविड स्टार्ट हुआ है। और स्मॉल सेविंग स्कीम का मतलब है कि लाइक 12 स्कीम्स ऑलरेडी इसमें चल रही है, पब्लिक प्रोविडेंट फंड है, किसान विकास पत्र है, सुकन्या समृद्धि स्कीम है, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट स्कीम है, तो ये सारी के ऊपर इंटरेस्ट रेट जो है वो सेम ही चल रहा है। लाइक एनुअल इंटरेस्ट रेट जैसे कि मैं एक का बता देता हूँ कि जो हमारे पास नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट है उसके ऊपर 6.8% है, पीपीएफ के ऊपर 7.1% है, वो सेम ही रहेगा, मतलब वो उसमें कोई चेंजेस नहीं आएगी। Next, ministry of defence initiate project to create first of its kind cyber museum on war heroes. तो एक नया साइबर म्यूजियम जो है वो बनाया जा रहा है वॉर हीरोज के लिए, जिसमें नई टेक्नोलॉजी का यूज किया जाएगा। एक जो गैलेंट्री अवार्ड विनर्स हैं उनकी एक लिस्ट निकाल के जो उसमें शामिल की जाएगी और उनके लिए एक म्यूजियम तैयार किया जाएगा और कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज में हिस्सा लेगा और बड़ी बिल्डिंग जो है वो बनाई जाएगी, उसमें आप कह सकते हो वॉल ऑफ फेम बनाया जाएगा और नई नई तरीके की नई नई टेक्नोलॉजी थ्री डी टेक्नोलॉजी का यूज़ करके इसको बनाया जाएगा। अभी लोकेशन फाइनल नहीं है कि कहाँ पे बनाया जाएगा, लेकिन let's see कि कहाँ पे इसको क्रिएट किया जाएगा। गुड्स एंड सर्विस टैक्स जो है डे मनाया गया दोस्तों 1 जुलाई को। मेरे ख्याल से ऐसा कोई बच्चा ही होगा जिसको नहीं पता होगा कि जीएसटी डे जो है वो हम 1 जुलाई को नहीं मनाते। जीएसटी जो है वो पास हुआ था 29 मार्च 2017 को, जब लोकसभा और राज्यसभा ने पास कर दिया था, लेकिन इसको लागू किया गया था 1 जुलाई दो हज़ार सत्रह को, 1 जुलाई 2017 को। और पहला जीएसटी डे 2018 को मनाया गया था। और जीएसटी सबको ही पता है कि एक इनडायरेक्ट टैक्स जिसमें बहुत सारे इनडायरेक्ट टैक्स लगते थे उनको मर्ज करके ये एक टैक्स बना दिया गया और पूरा एक डोमेस्टिक इनडायरेक्ट टैक्स होगा पूरी कंट्री के अंदर। नेक्स्ट आते हैं question of the day. Question of the day क्या कहता है 1 जुलाई 2021 का, Which bank is a specialized financial institution for financing, facilitating and promoting foreign trade of India? तो आंसर क्या था इसका? EXIM bank, export import bank. इसको दोस्तों 1982 में बनाया गया था, लेकिन जब बनाया गया था तो ये आईडीबीआई की एक ब्रांच था, मतलब आईडीबीआई के अंडर काम करता था, industrial development bank of India के अंडर। लेकिन बाद में क्या हुआ, जिस तरह से फॉरेन ट्रेड इंक्रीज होने लग गया, फॉरेन ट्रेड की ज़्यादा चीज़ें होने लगी, तो एग्जिम बैंक को एक इंडिपेंडेंट बॉडी जो है वो बना दिया गया था। लेकिन इसमें सारा का सारा जो शेयर है वो सिर्फ किसका है, सेंट्रल गवर्नमेंट का, इसमें स्टेट का कोई लेना देना नहीं है। तो ये आपने याद रखना है। और करंट न्यूज़ के बेसिस पे भी आप थोड़ा सा इसमें एक आधी चीज़ जो है वो याद रख सकते हो कि एग्जिम बैंक को 1982 में जो है वो इस्टेब्लिश किया गया था, लेकिन जो एग्जिम बैंक है दोस्तों इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ मिलेगा, मुंबई महाराष्ट्र में मिलेगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है वो इसको रेगुलेट करता है। 1982 में स्थापना की गई थी। और एक बात और, इसके एमडी जो है वो डेविड रस्क्यूना है, चाहे ओनली डेविड याद रख लें, अदरवाइज पूरा नाम याद रख सकते हैं डेविड रस्क्यूना, रस्क्यूना। तो किसी भी तरह से मेरे ख्याल से स्पेलिंग एक दो इधर उधर हो गया, लेकिन फिर भी आप याद रखोगे। और ये याद रखना कि सेंट्रल गवर्नमेंट का रोल है इसमें, स्टेट का रोल नहीं है। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन ऑफ द डे, क्या कहता है, व्हाट इज इस्लामिक बैंकिंग। अब बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, बैंकिंग के टाइप्स हमने बहुत सी डिस्कस कर ली हैं, इस्लामिक बैंकिंग आराम से आंसर दे सकते हो, और जिन बच्चों को नहीं पता वो सीख जाएंगे, अदरवाइज बाकी बच्चे आंसर कर देंगे। और मैं वेट कर रहा हूं आपके आंसर का, मैक्सिमम टू मैक्सिमम आंसर जरूर करना है और वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना। और मैं हमेशा कहता हूं यही एक मोटिवेशन है जो आप पूरी करोगे, और मैं उम्मीद रखता हूं कि सारे बच्चे ये करेंगे। और बेल बटन को प्रेस कर देंगे। टेलीग्राम ग्रुप को यार सारे बच्चे जरूर ज्वाइन कर लिया करें। टेलीग्राम ग्रुप से क्या होगा कि आपको पता लग जाता है कि वीडियो आ रहा है, इतने बजे आएगा, कई बार ऊपर नीचे हो जाता है तो वो आपको पता लग जाता है, कोई नोटिफिकेशन है वो पता लग जाती है, तो इसको ज्वाइन कर लें। और ये अफेयर्स क्लाउड का प्रॉमिस है कि आपके ये कॉन्फिडेंस को जरूर बूस्ट करेगा अगर इसी तरह से पीडीएफ्स को पढ़ते रहोगे और वीडियोस को देखते रहोगे। PDF को सब्सक्राइब करें, एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, लिंक गिवन है, एक साल या दो साल की सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं, टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल ही जाएगा अगर आप A S H one zero code को यूज करेंगे। और गाइस लाइफ को बहुत ज़्यादा सीरियस नहीं लेंगे, मैं हमेशा कहता हूँ हमेशा खुश रहें, खुश रहेंगे तो एग्जाम जल्दी क्लियर होगा। ये मेरा आपसे वादा है कि खुश रह के देखो और चीज़ों को इग्नोर करना सीख लो और बहुत ज़्यादा किसी से बहस करने की ज़रूरत नहीं है, चीज़ों को सीख लो बस। यही चीज़ें अगर आपके दिमाग में आ गई हैं, सिर्फ पढ़ने के ऊपर दो, आपकी जो परफॉर्मेंस है वो सबके मुंह बंद करवा देगी। और इसी उम्मीद से जो है वो मैं आपसे विदा ले रहा हूँ, कल मिलेंगे। Thank you guys, take care, bye bye.